हेलो एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे हम एक से पाँच साल तक के बच्चों का एक नया आधार कार्ड बनाएंगे केवल CELC application के माध्यम से। जैसा कि आप जानते हैं कि child enrolment lite client या CELC application के माध्यम से आप किसी भी व्यक्ति का आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं और एक से पाँच साल तक के बच्चों का एक नया आधार कार्ड बना सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूं कि कैसे आप एक से पाँच साल तक के बच्चों का एक नया आधार कार्ड बनाएंगे। इसके लिए सबसे पहले हम अपना CELC application open कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि आपके CELC application का होम स्क्रीन ओपन हो गया है और यहाँ पर दिया है कि enrolment. अब हम इसे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि do you have birth registration number, तो अगर आपके पास बर्थ रजिस्ट्रेशन नंबर होगा तो आप यस को टैप कर देंगे और डाउन साइड आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। लेकिन अगर आपके पास BRN नंबर नहीं है तो आप नो को टैप कर देंगे। उसके बाद हम सबमिट को क्लिक करेंगे। अब आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पर आप यहां पर पेरेंट में किसी एक का माता या पिता का आधार नंबर भर देंगे। नेक्स्ट डाउन साइड जेंडर को सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पर उनका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेट कर देंगे। अब हम ऑथेंटिकेट को क्लिक करेंगे। अब आपके सामने एक enrolment के लिए न्यू पेज ओपन हो गया है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया है नेम। नेक्स्ट हम यहाँ पर अपना नाम इंग्लिश में टाइप कर देंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं कि आपका जो नाम हिंदी में ऑटोमेटिक लिख कर आ गया है। अब यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करेंगे कि जिस बच्चे का आप आधार कार्ड बना रहे हैं वह फीमेल है कि मेल। उसके बाद हम डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करके यहाँ पर उनका डेट ऑफ बर्थ इंटर कर लेंगे। अब यहाँ पर आप मोबाइल नंबर टाइप कर लेंगे। यहाँ से फोटोग्राफ को सेलेक्ट करके ईजिली आप मोबाइल के बैक कैमरे से छोटे बच्चे का फोटो क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट दिया है डॉक्यूमेंट टाइप। अब हम बर्थ सर्टिफिकेट को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद डॉक्यूमेंट कैप्चर को क्लिक करके ईजिली हम उनके बर्थ सर्टिफिकेट का फोटो क्लिक करके अपलोड कर देंगे। अब यहाँ पर पेरेंट का फिंगर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेट कर देंगे।
अब आप डाउन साइड देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है रिव्यू। नेक्स्ट हम इसे क्लिक करेंगे और यस को टैप कर देंगे। नेक्स्ट अब आप से सारे डिटेल्स को चेक कर सकते हैं कि जो भी आप डिटेल्स फिल किए हैं वह सही है कि नहीं। अगर किसी भी डिटेल्स में आपको गलत लग रहा है तो ईजिली आप बैक करके उसे करेक्ट कर लेंगे। एट लास्ट जो ऑपरेटर होंगे वो अपना बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेट करेंगे। नेक्स्ट हम कंप्लीट enrolment को क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि आपका जो न्यू enrolment था वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है और जो आप mobile नंबर फिल किए हैं उस mobile नंबर पे आपको enrolment नंबर एसएमएस के माध्यम से प्राप्त हो गया होगा। सिंपली आप इन्हीं स्टेप को फॉलो करके आप किसी भी छोटे बच्चों का नया आधार कार्ड बना सकते हैं। एट लास्ट अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this.